देश में 24 घंटे में एक लाख सैंतालीस हजार नए कोरोना के केस आए सामने, तीसरी लहर में पहली बार डेढ़ लाख से कम आए मामले, एक हजार इकहत्तर लोगों ने गंवाई जान। भारत ने किया विंटर ओलंपिक का बहिष्कार, चीन ने गलवान संघर्ष कमांडर को बनाया टॉर्च बेयरर, भारत ने कहा हमारे राजदूत किसी भी सेरेमनी में नहीं होंगे शामिल। महाराष्ट्र के पुणे में देर रात बड़ा हादसा, निर्माणाधीन इमारत में लोहे का स्लैब गिरा, सात मजदूरों की मौत, मृतकों में ज्यादातर बिहार के मजदूर। चुनाव से पहले पंजाब में ईडी का बड़ा एक्शन, आधी रात सीएम चन्नी का भांजा भूपेंद्र हनी अरेस्ट, अवैध रेत खनन मामले में हुई गिरफ्तारी। Madhya Pradesh में कोरोना का कहर, इंदौर में तीन मौतें, भोपाल में बारह सौ अठासी संक्रमित मिले, जबलपुर में भी एक ने तोड़ा दम। Madhya Pradesh के दो शहरों को मिली नाम बदलने की मंजूरी, नर्मदा जयंती से होशंगाबाद का नाम नर्मदापुरम और बाबई का माखन नगर होगा। जबलपुर में नौ वर्ष की मासूम के साथ रेप का मामला आया सामने, विकलांग ने शनि मंदिर दर्शन करने के बहाने घर ले जाकर किया रेप, विकलांग आरोपी गिरफ्तार। रीवा पुलिस ने एमपी और यूपी में टाइम बम रखकर आमजन में दहशत फैलाने वाले तीन दहशतगर्दों को किया गिरफ्तार, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तीनों आरोपी। सतना में परिजनों के साथ बारात में शामिल होने आई नाबालिग के साथ दुष्कर्म, सहेली के पास ले जाने का कहकर किया नाबालिग से दुष्कर्म, आरोपी हुआ गिरफ्तार। संजय गांधी मेमोरियल हॉस्पिटल में वाहन पार्किंग का ठेका होगा नए सिरे से, इस बार व्यवस्थाएं होंगी पारदर्शी, 24 घंटे तक एक ही दर पर कर सकेंगे वसूली।